हेलो स्टूडेंट, आज के इम्पोर्टेंट सेशन में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि हमारे चैनल पे प्रैक्टिस सेट करवाई जा रही है, जो कि kvs के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो प्रैक्टिस सेट की सीरीज में आपका यह तीसरा वीडियो है। हम जानते हैं कि हम वीडियोस के माध्यम से, क्वेश्चन के माध्यम से थियरी को भी कवर करते हैं। चलिए फिर देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आप लोग अंत तक बने रहिएगा। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा कौन सा है। पहला हमारा क्वेश्चन है, आरंभिक किशोरावस्था में क्या होता है। देखिए आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पूछा है आरंभिक किशोरावस्था के बारे में। देख लेते हैं पहला हमारा ऑप्शन, किशोर वयस्कों के समान व्यवहार करते हैं और उन्होंने एक अलग पहचान बनाई है और उनके अपने राय और विचार हैं। दूसरा हमारा ऑप्शन है, द्वितीयक यौन विशेषताओं की वृद्धि और विकास में तेजी आई है। तीसरा हमारा है, शारीरिक परिवर्तन द्वितीयक यौन विशेषताओं के विकास की ओर ले जाते हैं। चौथा है, विपरीत लिंग और सहकर्मी समूहों के साथ नए संबंध बनाते हैं और माता-पिता से एक अलग पहचान का विकास होता है। तो देखिए, जैसे मैंने पहले ही बताया कि यह आरंभिक किशोरावस्था के बारे में पूछ रहा है, तो किशोरावस्था जो होती है वो हम हार्मोनल प्रक्रिया के द्वारा होती है। इसमें क्या होता है कि जो बच्चा होता है न ही वो वयस्क रह जाता है और न ही वह बचन बचपन की अवस्था में होता है, वो एक संक्रामक स्टेज में होता है, संक्रमण की अवधि में होता है। तो वो क्या करता है, सबसे पहले आरंभिक किशोरावस्था में हमारे जो द्वितीयक यौन विशेषताएं हैं उनकी वृद्धि और विकास होता है, क्योंकि यह एक हार्मोनल प्रोसेस है, हार्मोन के द्वारा होता है। तो सबसे पहला क्रिया हमारे शरीर के अंदर यही होता है कि हमारी जो द्वितीयक यौन विशेषताएं होती हैं उनकी वृद्धि और विकास में तेजी आती है। तो हमारा ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। बाकी भी ऑप्शन सही हो सकते हैं, लेकिन सबसे पहला जो क्रिया होता है वो होती है वृद्धि और विकास आती है यौन विशेषताओं में। उसके बाद ही क्या करता है, किशोर जो होता है वो वयस्क के समान व्यवहार करना शुरू कर देता है, बाकी चीज़ें वो करता है। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल सही है। देखिए इस अवस्था में क्या होता है, विकास में तेजी आती है, शारीरिक विकास तीव्र होते हैं। तो ये सब क्या है, किशोरावस्था की विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, वृद्धि का संबंध बच्चे के व्यक्तित्व के किस आयाम से है। वृद्धि का संबंध, ऑप्शन देख लेते हैं, मानसिक, दूसरा है शारीरिक, तीसरा है नैतिक और चौथा है संवेगात्मक। तो देखिए, जब हम जानते हैं जो वृद्धि होती है, वृद्धि हमें दिखती है, तो मानसिक वृद्धि होगी तो वो हमें दिखेगी नहीं, नैतिक वृद्धि होगी तो वो भी हमें नहीं दिखेगी, लेकिन जो शारीरिक वृद्धि होती है जब वो होती है तो हमने दिखता है कि कितनी वृद्धि हुई है। उसमें क्या होता है, हड्डियों मांसपेशियों का विकास होता है, हमारी ऊंचाई बढ़ती है, हमारा वजन बढ़ता है, इन सभी चीज़ों में परिवर्तन आता है। बाकी जो तीनों तीनों जो चीज़ें हैं, मानसिक वृद्धि, नैतिक विकास और संवेगात्मक विकास, ये सब विकास के अंतर्गत आते हैं, लेकिन जो शरीर में परिवर्तन होता है वो क्या होता है, शारीरिक वृद्धि के अंतर्गत आता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर टू सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास का सिद्धांत नहीं है। देखिए यहाँ वृद्धि और विकास के संबंध सिद्धांत के बारे में पूछा गया है। इसके पहले एक वीडियो हमने बनाया है वृद्धि और विकास के सिद्धांत के बारे में, तो जो लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं वो जाके देख लेंगे। तो हमारा ऑप्शन है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत, दूसरा है स्वतः गतिक्रम का सिद्धांत, तीसरा है निरंतरता का सिद्धांत, चौथा है स्वरूप का सिद्धांत। तो देखिए हम जानते हैं कि जो हमारा ऑप्शन नंबर टू है वह वृद्धि और विकास का सिद्धांत नहीं है। वहीं अगर हम लोग ऑप्शन नंबर एक की बात करते हैं व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत, तो हम ये चीज़ जानते हैं कि हर जो व्यक्ति है उसकी जो वातावरण स्थिति है, जो आनुवांशिक स्थिति है वो अलग-अलग है, इसलिए हम लोग में, हम लोगों के अंदर क्या होती है, व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती है। किसी को देखने में विभिन्नता होती है, किसी की रुचियों में विभिन्नता होती है, किसी के जेनेटिक मटेरियल में विभिन्नता होती है। तो वो हो गया आपका व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत के बारे में। तीसरा हमारा है निरंतरता का सिद्धांत। देखिए हम जानते हैं जो निरंतरता का जो सिद्धांत है उसके अनुसार बच्चे का जो विकास होता है वह जन्म से शुरू होता है, या हम बोल सकते हैं माँ के गर्भाधान से शुरू होता है और वह मृत्यु तक चलती रहती है, जिसको हम लोग बोल, बोलते हैं वोम टू टूम थियरी। तो ये आपका हो गया निरंतरता का सिद्धांत। चौथा हमारा है स्वरूप का सिद्धांत, मतलब प्रिंसिपल ऑफ पैटर्न। इसमें क्या होता है कि जो बच्चा होता है जब वो वयस्क होता है तो जितने भी बच्चे होते हैं एक समान पैटर्न को फॉलो करते हैं। पैटर्न का मतलब ये है कि बच्चा पहले क्या करता है, बच्चा पहले जो है बैठना शुरू करता है, उसके बाद चलना शुरू करता है, उसके बाद दौड़ना शुरू करता है। तो ये जो पैटर्न है वो हर एक बच्चे को फॉलो करना होता है। भले ही कोई बच्चा जल्दी चलना सीख जाए, जल्दी दौड़ना सीख जाए, इनके समय अवधि में डिफरेंट हो सकता है, लेकिन जो पैटर्न है वो हर बच्चे में समान रूप से होता है। तो हम जानते हैं जो हमारा ऑप्शन नंबर टू है वो बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत की एक मुख्य आलोचना है। देखिए लॉरेंस कोहलबर्ग के बारे में आलोचना के बारे में बात करना है हमें। ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं, उनके सिद्धांत में नारी परिप्रेक्ष्य गौण है। दूसरा है कि उन्होंने पियाजे के नैतिकता विकास सिद्धांत को संदर्भ में नहीं लिया। तीसरा है उन्होंने बच्चे की प्रत्येक स्तर पर विशिष्ट प्रतिक्रियाएं नहीं सुझाई। चौथा है कि उन्होंने बच्चों पर कोई अनुसंधान कार्य नहीं किया। देखिए अगर लॉरेंस कोहलबर्ग की बात करें तो उनके जो सिद्धांत है, उनके सिद्धांत में जो नारी जो पक्ष है उसको गौण रखा गया है, तो हमारा ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। इनके सिद्धांत में ये कहा गया है कि जो नारियां होती हैं वो क्या करती हैं, रिश्तों पे अधिक ध्यान देती हैं और क्या करती हैं, रिश्तों की देखभाल पे अधिक ध्यान देती हैं। वहीं अगर पुरुष की बात करें तो पुरुष न्याय के बारे में, नियमों के बारे में अधिक सोचते हैं। तो ये तो बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि स्त्रियां जो होती हैं, जो महिलाएं होती हैं, वो भी न्याय और नैतिकता के बारे में सोच सकती हैं और जो पुरुष होते हैं वो भी रिश्तों की देखभाल कर सकते हैं। तो इनके सिद्धांत में जो नारी पक्ष था उसको गौण रखा गया था, तो ऑप्शन नंबर पहला आपका सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा कह रहा है, वह मनोवैज्ञानिक कौन है जिन्होंने क्रमादेशित अधिगम विकसित किया? देखिए यहाँ ऑप्शन हमारा है थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर और वेंडूरा। यहाँ चार साइंटिस्ट दिए हुए हैं, तो पूछा गया है क्रमादेशित अधिगम सिद्धांत किसने दिया था? तो प्रोग्राम्ड लर्निंग के बारे में दिया था हमारे बी एफ स्किनर ने, तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। वहीं अगर हम लोग थॉर्नडाइक की बात करें तो जो थॉर्नडाइक साहब थे वो क्या किए थे, उन्होंने सीखने के तीन तीन नियम दिए थे, अधिगम के तीन मुख्य नियम दिए थे, जिनको हम लोग क्या कहते हैं, तत्परता का सिद्धांत, और क्या था, अभ्यास का सिद्धांत, और था प्रभाव का सिद्धांत। तो ये थॉर्नडाइक के तीन मुख्य नियम थे अधिगम के। अगर दूसरे साइंटिस्ट की बात करें पावलोव की, तो पावलोव ने क्या कहा था, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत इन्होंने दिया था, जिनका प्रयोग कुत्ते के ऊपर था। चौथा अगर बंडूरा की बात करें तो बंडूरा ने क्या दिया था, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया था। बंडूरा सामाजिक अधिगम के सिद्धांत से संबंधित है। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। क्रमादेशित अधिगम का जो सिद्धांत था उसको बी एफ स्किनर ने दिया था, आप लोग याद रखेंगे। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है question number six. Question number six में कह रहा है अधिगम में आकलन के लिए आवश्यक है। देखिए यहाँ आकलन का मतलब है असेसमेंट, तो हम लोग ऑप्शन पढ़ लेते हैं, स्क्रीनिंग परीक्षण, अभिप्रेरण, अलगाव और श्रेणीकरण की प्रक्रिया को प्रोत्साहित करना, ग्रेड और अंक। देखिए हम जब भी कभी भी हम लोग पेडागॉजिक क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हमें इतना जानना है कि कभी भी ग्रेड और अंक के बारे में बात नहीं करना है, तो ऑप्शन नंबर फोर तो वैसे ही गलत हो गया। तीसरा हमारा ऑप्शन है अलगाव और श्रेणीकरण की प्रक्रिया को प्रोत्साहित करना। बच्चों को कभी भी हमें अलग से नहीं बैठाना या फिर हमें अलग से उनके साथ कोई अच्छा व्यवहार बुरा व्यवहार नहीं करना है। हर बच्चे को एक साथ कोलैबोरेट करके हम लोग सीखने के लिए प्रेरित करेंगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री भी आपका गलत है। इस पहला ऑप्शन है स्क्रीनिंग परीक्षण, हमें किसी प्रकार का स्क्रीनिंग परीक्षण भी नहीं करना है आकलन के लिए, तो हमारा दूसरा ऑप्शन सही है अभिप्रेरण। अभिप्रेरण के द्वारा, मोटिवेशन के द्वारा हम लोग बच्चों का आकलन कर सकते हैं और बच्चों का आकलन इसलिए ज़रूरी होता है कि ताकि उनको अभिप्रेरणा मिल सके कि उनकी गलती कहाँ है, तो वो क्या करेंगे, उस अभिप्रेरणा के साथ आगे बढ़ेंगे। तो जो हमारा आकलन होता है असेसमेंट, देखिए पहले हम लोग असेसमेंट के बारे में बात करेंगे। जो असेसमेंट होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट, दूसरा आपका होता है समेटिव असेसमेंट। यही क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार पूछाते हैं कि जो समेटिव असेसमेंट अच्छा है कि फॉर्मेटिव असेसमेंट अच्छा है। तो हम लोग बात करते हैं। देखिए जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है वो क्या होता है, कक्षा के बीच में होता है। जैसे हम लोगों ने कुछ पढ़ाया उसके बाद हम लोग हम लोग ये चेक करेंगे बच्चे को आया कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। वहीं अगर हम लोग समेटिव असेसमेंट की बात करें तो समेटिव जो असेसमेंट होता है वह बाद में होती है। जैसे मान लीजिए हम लोग ईयरली एग्जाम देते हैं, मंथली एग्जाम देते हैं, तो सबसे लास्ट में जो होती है उसको बोलते हैं समेटिव असेसमेंट। अब समेटिव असेसमेंट ख़राब क्यों है, बेकार क्यों है? देखिए समेटिव असेसमेंट इसलिए बेकार है कि हम लोग ये नहीं ध्यान देते कि उस ड्यूरेशन में बच्चे बच्चे पे किस प्रकार की जो परिस्थिति आई है वो। मान लीजिए अगर कोई बच्चा बीमार है, उसके बाद हम लोग उसका एग्ज़ाम ले ले रहे हैं तो वो अच्छा नहीं कर पाएगा। तो समेटिव असेसमेंट असेसमेंट में ये होता है कि उसको कोई मतलब नहीं है कि बच्चा बीमार था कि नहीं था, लास्ट जो रिजल्ट उसका होता है उसी पे वो डिपेंड होता है समेटिव असेसमेंट हमारा। वहीं अगर जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है वो क्या होता है, वो हर परिस्थिति में होता है, इसलिए वो ध्यान रखेगा अगर बच्चा बीमार है तो वो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर सकेगा, तो समेटिव असेसमेंट अच्छा हमारा होता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्य योजना के विकास में पहला कदम नहीं है? देखिए यहाँ पाठ्य योजना के बारे में पूछा गया तो हम लोग पूरा इसके बारे में जानेंगे। देखिए जो पाठ्य योजना होता है वो क्या होता है कि हम लोग किसी बच्चे को पढ़ाने से पहले, किसी क्लास को पढ़ाने के पहले जो हमारी योजना होती है उसको हम लोग बोलते हैं पाठ्य योजना। अब पाठ्य योजना का कौन सा कदम पहला नहीं है उसको हम लोग देखेंगे। हमारा ऑप्शन है परिचय, दूसरा है पूर्व ज्ञान का परीक्षण करना, तीसरा है प्रेरणा, चौथा है आरंभ। तो ऑप्शन के हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। जो आरंभ है वो सबसे पहले नहीं आता है। पहला कदम हमारा क्या होता है, पहला हमारा कदम होता है कि हम लोग बच्चों बच्चे को पूर्व ज्ञान का परीक्षण करने के लिए उनसे कुछ क्वेश्चन पूछे। जब बच्चे उस क्वेश्चन का आंसर देंगे तब हमें पता चल पाएगा कि बच्चे का जो पूर्व ज्ञान है वो कैसा है। और क्वेश्चन भी कैसा रहना चाहिए, क्वेश्चन उसके डेली लाइफ से जुड़ा होना चाहिए। तो हम लोग ऐसा क्वेश्चन पूछेंगे जिससे क्या होगा, बच्चा आसानी से उत्तर दे पाएगा। जब बच्चा उत्तर देगा तो हमें प्रेरणा मिलेगी कि बच्चा बच्चे को कितना आता है, उस हिसाब से हम अपना परिचय शुरू करेंगे। सबसे पहले हम आरंभ नहीं कर देंगे, किसी भी चैप्टर को हम लोग पढ़ाना शुरू नहीं करते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट, आधुनिक अधिगम सिद्धांत के जनक कौन थे? देखिए यहाँ आधुनिक अधिगम के सिद्धांत के बारे में पूछा गया है कि इसके जनक कौन थे, तो हम लोग देख लेते हैं। जॉन वी वॉटसन, दूसरा है जीन पियाजे, तीसरा है लेव वाइगोत्स्की, चौथा है इवान पेट्रोविच पावलोव। तो देखिए आधुनिक अधिगम का जो सिद्धांत दिया था उसको दिया था पावलोव ने, तो हमारा ऑप्शन फोर बिल्कुल सही है। वहीं अगर हम लोग जेबी वाटसन की बात करें तो जो जेबी वाटसन थे उनको हम लोग बोलते हैं व्यवहारवाद के जनक। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि व्यवहारवाद के जनक कौन है तो हम लोग टिक करेंगे कि जेबी वाटसन। वहीं अगर पियाजे की बात करें तो जो पियाजे हैं उन्होंने क्या दिया था, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत उन्होंने दिया था और संज्ञानात्मक विकास को उन्होंने चार स्टेज में बांटे हुए थे। आप लोगों ने पढ़ा होगा, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ाया तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग इसी को कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तीसरा हमारा है लेव वाइगोत्स्की। जो लेव वाइगोत्स्की है उन्होंने क्या दिया था, सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया था। उन्होंने ये कहा था अपने सिद्धांत में कि जो बच्चा होता है वो अपने समाज और संस्कृति से ही सब कुछ सीखता है। तो हमारे क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन, ऋणात्मक सीखने का स्थानांतरण कहलाता है। देखिए सीखने का जो स्थानांतरण होता है वो तीन प्रकार का होता है, एक होता है धनात्मक, एक होता है ऋणात्मक और एक होता है शून्य। तो हम लोग इन सब के बारे में बारी बारी से चर्चा करेंगे। तो पहले सबसे पहले इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं। ऋणात्मक सीखने का स्थानांतरण कहलाता है, ऑप्शन है कुछ न सीखना, दूसरा है सीखने में बाधा, तीसरा है बाएं हाथ से सीखना, चौथा है गलत कौशल सीखना। तो देखिए जो ऋणात्मक सीखने का जो स्थानांतरण होता है वह होता है सीखने में बाधा पहुंचाना। अब इसको हम लोग समझेंगे कि ये उत्तर कैसे सही है। देखिए पहले बात करेंगे हम लोग धनात्मक सीखने का स्थानांतरण। धनात्मक सीखने का स्थानांतरण उस स्थानांतरण को कहते हैं जब हम पहले जो सीखी गई चीज़ है उसको हम लोग किसी और चीज़ में अप्लाई करते हैं और सीख जाते हैं। जैसे जैसे कि हम लोग कभी अगर मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, मैथमेटिक्स में हम लोग कुछ क्वेश्चन करना सीखते हैं, उसके बाद अगर हम साइंस के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो मैथ और साइंस क्या है, एक दूसरे का हेल्प कर रहे हैं। अगर हम मैथ सीख रहे हैं तो साइंस पढ़ने में भी जो साइंस में जो न्यूमेरिकल होते हैं, जो क्वेश्चन होते हैं, वो हम सॉल्व करना सीख लेते हैं। तो वो तो आपका हो गया धनात्मक स्थानांतरण। क्यों? क्योंकि जो मैथ में हम लोगों ने सीखा है वो हमें साइंस में हमें उसका यूज़ हो रहा है, इसलिए वो धनात्मक हो गया। वहीं अगर ऋणात्मक सीखने का हम लोग बात करें तो देखिए, जो चीज़ें हमें, जैसे मान लीजिए हम लोगों ने इतिहास का इतिहास पढ़ लिया, अब हमें क्या करना है, मैथमेटिक्स पढ़ने के लिए दे दिया गया। अब इतिहास का कोई भी चीज़ मैथ में यूज नहीं होगा और मैथ का कोई भी चीज़ इतिहास में यूज नहीं होगा, इसलिए वो क्या कर रहा है, एक दूसरे को प्रभावित कर रहा है। अब इतिहास का बच्चा मैथमेटिक्स नहीं पढ़ सकता, इसलिए जो सीखने का स्थानांतरण है वो निगेटिव है, सीखने में उसको बाधा आ रही है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर टू सही था। वहीं अगर हम लोग जीरो स्थानांतरण की बात करें तो जब हमें सीखने का जो अधिगम हमारा है वो किसी और क्षेत्र को ना ही प्रभावित करे, ना ही धनात्मक रूप से प्रभावित करे और ना ही ऋणात्मक रूप से प्रभावित करे, तो उसको हम लोग बोलते हैं जीरो ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। तो देखिए इसका एग्जाम्पल क्या है, जीरो ट्रांसफर ऑफ लर्निंग में अगर जैसे मान लीजिए कोई बैट्समैन है, अगर वो बैटिंग की प्रैक्टिस किया किया हुआ है तो उसको हम लोग बॉलिंग की कभी उससे उम्मीद नहीं करेंगे कि वो बॉलिंग अच्छे से कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो वो क्या है, जीरो स्थानांतरण है। उसको बैटिंग और बॉलिंग दोनों भी चीज़, दोनों जो चीज़ें होती हैं वो बिल्कुल अलग अलग होती हैं और एक दूसरे को प्रभावित नहीं करती हैं, क्योंकि बैट्समैन हमेशा बैटिंग करेगा और बॉलर हमेशा बॉलिंग करेगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर टू आपका सही हो गया। आई होप कि आप लोगों को क्वेश्चन के माध्यम से थियरी कवर हो रहा होगा और आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, समावेशी शिक्षा निम्न में से किन छात्रों के लिए छात्रों के अधिगम के उचित स्तर को बनाए रखने में मदद करती है। देखिए समावेशी शिक्षा की बात की गई है तो हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं, सृजनात्मकता, स्वलीन, अधिगम अक्षमता, मानसिक रूप से चुनौतीपूर्ण। देखिए हम जानते हैं कि जो हमारी समावेशी जो कक्षा होती है या फिर जो समावेशी शिक्षा होती है उसमें सभी प्रकार के बालक होते हैं, चाहे वो सृजनात्मक बालक हो, चाहे स्वलीन बालक हो, चाहे वो फिजिकल रूप से डिसेबल हो या फिर मानसिक रूप से वो चुनौतीपूर्ण लोग हों। तो समावेशी कक्षा में सभी आ जाते हैं, इसलिए हमारा चारों ऑप्शन सही है। चारों हमारा ऑप्शन सही है तो हमारा चारों ऑप्शन, ऑप्शन नंबर फोर हमारा बिल्कुल सही है। आगे हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, शिक्षण अधिगम में सुधार के लिए उपलब्धि डाटा का सर्वोत्तम, सर्वोत्तम संभव उपयोग क्या होगा। देख लेते हैं हम लोग ऑप्शन, आंकड़ों को निर्देश, निर्देशात्मक सुधार की चल रही प्रक्रिया का हिस्सा बनाएं। दूसरा है छात्रों को अपने स्वयं के आंकड़े की जांच करना और सीखना, सीखने के लक्ष्य निर्धारित करना सिखाएं। तीसरा है उपरोक्त दोनों और चौथा है इनमें से कोई नहीं। देखिए शिक्षण अधिगम में सुधार के लिए जो हम लोग के जो उपलब्ध डाटा होती है, जो बच्चों के जो हम लोगों ने मान लीजिए कोई टेस्ट लिया हुआ है तो जो उपलब्ध डाटा है उसमें क्या होता है कि निर्देशात्मक सुधार के लिए प्रक्रिया जो चल रही है उसका हिस्सा बनाना चाहिए बच्चों को भी, बच्चों को भी सेल्फ असेसमेंट का हमें मौका देना चाहिए, इसलिए हमारा दोनों ऑप्शन सही है।
हमारा ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। जो जो हम लोगों ने उपलब्ध डाटा जो हम लोग के पास है उसमें हम लोग क्या करेंगे, बच्चों को भी स्वयं के आंकड़ों की जांच करने के लिए हम लोग जो है शामिल करेंगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा पहलू भौतिक आयामों पर अधिक ध्यान केंद्रित करता है? यहाँ भौतिक आयामों के बारे में बात किया गया है। ऑप्शन देख लेते हैं, विकास की अवधारणा, दूसरा हमारा है वृद्धि की अवधारणा, तीसरा है परिवर्तन की अवधारणा और चौथा है अधिगम की अवधारणा। देखिए यहाँ भौतिक पहलुओं की बात की गई है तो हम लोग अगर बात करते हैं भौतिक पहलुओं की तो वहाँ आपका आता है वृद्धि की अवधारणा, क्योंकि जो वृद्धि होती है उसको हम लोग भौतिक रूप से देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई छोटा सा बच्चा है, अब उसके अंदर वृद्धि हो गई तो हम लोग बोल देंगे कि हाँ ये पाँच फीट तीन इंच का हो गया या फिर चार फीट का हो गया, तो वो दिखती है, भौतिक रूप से वो दिख रही है। वहीं अगर हम लोग विकास की अवधारणा की बात करें तो हम लोग को ये कभी भी हम लोग नहीं कर पाएंगे कि उसका पाँच किलो दिमाग बढ़ गया या फिर उसके अंदर अं, अंदर जो है संवेगात्मक विकास छः इंच का हो गया, ये हम लोग नहीं कर सकते हैं। तो जो भौतिक पहलू का जो आयाम होते हैं उसको हम लोग वृद्धि के अंतर्गत लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम उद्योग के साथ साझेदारी बनाने हेतु विद्यालय के लिए सबसे उपयुक्त है? देखिए यहाँ उद्योग का मतलब उद्योग के साथ साथ समुदाय से भी लिया गया है। तो हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं, संकाय संकाय विकास कार्यक्रम, फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम, दूसरा हमारा है कार्य योजना कार्यक्रम, वर्क प्लानिंग प्रोग्राम, तीसरा हमारा है शिक्षक इन उद्योग कार्यक्रम, टीचर इन इंडस्ट्री प्रोग्राम, चौथा हमारा है कार्य निष्पादन कार्यक्रम। तो देखिए यहाँ क्या करना है कि विद्यालय के जो कार्यक्रम है उसकी जो साझेदारी है उसको हमें उद्योग के साथ, मतलब हमें जो है समुदाय के साथ हमें करना है, तो वो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। जो शिक्षक होता है वह क्या होता है, विद्यालय और जो समुदाय उद्योग होता है, समुदाय या फिर उद्योग जो होता है उसके बीच में क्या करता है, एक सेतु का कार्य करता है। तो इससे क्या होगा कि जो समुदाय जो उद्योग है उसका जो साझेदारी है वो विद्यालय के साथ अधिक से अधिक बढ़ पाएगा। इसलिए हम लोग करेंगे शिक्षा इन उद्योग कार्यक्रम के अंतर्गत हम लोग शिक्षकों के जो है मदद से समुदाय से जुड़ने की कोशिश करेंगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विद्यालय विकास योजना प्रक्रिया अक्सर किस घटक के साथ शुरू होती है? देखिए विद्यालय विकास कार्यक्रम योजना की जो प्रक्रिया है वो किस घटक के साथ शुरू होती है, इसको हम लोग देखेंगे। तो हमारा ऑप्शन है मिशन का सूत्रीकरण, दूसरा है दर्शन और लक्ष्य का निर्माण, तीसरा है लक्ष्यों का निर्धारण, चौथा है उपरोक्त सभी। तो देखिए जब भी हम लोग किसी योजना को बनाते हैं और उसको जो है इसकी प्रक्रिया करना शुरू करते हैं तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले लक्ष्यों का निर्धारण करते हैं, सॉरी पहले लक्ष्यों का निर्धारण करते हैं, फिर क्या करते हैं उनका निर्माण करते हैं, फिर उनको एक सूत्र में बनाते हैं, मिशन का सूत्रीकरण करते हैं और फिर उसके बाद उसको हम लोग लागू करते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है, उपरोक्त सभी आते हैं। लागू करने से पहले जो होती है वो इन तीनों से हमें गुजरना पड़ता है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पाठ्यचर्या को डैश पर ध्यान देना चाहिए। यहाँ डैश है, डैश पर ध्यान देना चाहिए। पाठ्यचर्या को किस पे ध्यान देना चाहिए? हमारा ऑप्शन है अनौपचारिक शिक्षा पे, दूसरा है गैर औपचारिक शिक्षा पे, तीसरा है आजीवन अधिगम के लिए शिक्षा और चौथा है औपचारिक शिक्षा। तो हम जानते हैं जो हमारी पाठ्यचर्या होती है, जो हमारा करिकुलम होता है, वो आजीवन अधिगम के लिए शिक्षा, मतलब ऐसी शिक्षा हमें मिले जिससे बच्चा क्या हो, आजीवन सीखता रहे, आजीवन वो जिस क्षेत्र में हो वह उस क्षेत्र में अच्छा कर सके और उससे कुछ न कुछ नॉलेज ले सके। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। अब हम लोग समझेंगे कि औपचारिक शिक्षा क्या होती है, अनौपचारिक और गैर औपचारिक शिक्षा किसे कहते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे औपचारिक शिक्षा के बारे में। देखिए, जो औपचारिक शिक्षा होती है वो होती है कि एक विशेष इन्वायरमेंट रहेगा, कुछ विशेष टीचर रहेंगे, उसका जो टाइम पीरियड होगा वो निश्चित होगा कि हाँ इतने ही टाइम तक पढ़ाना है। जैसे हमारी स्कूली शिक्षा होती है, जो हमारी स्कूली शिक्षा होती है वो औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। उसमें क्या होता है, एक विशेष स्थान जो कि हमारा स्कूल है उसमें हम लोग जाते हैं, जो विशेष शिक्षक हमारे होते हैं उसके लिए निर्धारित शिक्षक होते हैं, वो हमें पढ़ाते हैं, निर्धारित समय तक पढ़ाते हैं, तो वो आपकी हो गई औपचारिक शिक्षा। दूसरा हमारा है अनौपचारिक शिक्षा। तो अनौपचारिक शिक्षा के बारे में बात करते हैं। देखिए, अनौपचारिक शिक्षा क्या होती है, जो कि कहीं भी कभी भी प्राप्त की जाती है। जैसे अगर मान लीजिए हम लोग घर में हैं और हमारे बड़े बुजुर्ग या फिर माता पिता हम हमें को, कोई भी चीज़ सिखा रहे हैं, तो वो आती है वो अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत। अगर हम किसी दोस्त से बात करें, कुछ भी सीख रहे हैं, तो वो आपकी हो गई अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत। हमारा अगला है गैर औपचारिक शिक्षा। देखिए, गैर औपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा दोनों अलग अलग हैं। गौर गैर औपचारिक जो शिक्षा होती है उसमें क्या होता है, जो बच्चे औपचारिक शिक्षा नहीं ग्रहण कर पा रहे हैं या फिर जब हम लोगों ने औपचारिक शिक्षा का जब हम लोगों ने टाइमिंग रखा है तो उस टाइम वो नहीं आ पा रहे हैं, तो उसके बाद उस टाइमिंग के बाद जो शिक्षा उन लोग की होती है वो होती है गैर औपचारिक शिक्षा। आजकल गैर औपचारिक शिक्षा आप लोगों को बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे आप हम लोग देखते हैं कभी कोई कहीं सड़क पे बैठ के पढ़ा रहा है तो कहीं कोई रोड के नीचे बैठ के पढ़ा रहा है, तो ये क्या है, गैर औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आता है। उसमें भी क्या होता है, जो टीचर होते हैं वो फिक्स होते हैं, समय भी फिक्स होता है, लेकिन वो एक जो है प्रतिबद्ध माहौल में ना होकर वो कहीं बाहर होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं गैर औपचारिक शिक्षा। आई होप कि आप लोगों को पॉइंट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। डैश के सिवाय अन्य सभी एन पी ई उन्नीस सौ छियासी की प्रमुख विशेषताएं हैं। ऑप्शन देख लेते हैं, शिक्षा की अहम भूमिका, दूसरा है राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली, तीसरा है शिक्षा शिक्षण पदानुक्रम के पुनर्गठन, चौथा है समानता के लिए शिक्षा। देखिए, रीऑर्गेनाइजेशन हमें नहीं करनी है, जो भी हायरार्की चली आ रही है उसी को रीऑर्गेनाइजेशन नहीं करना है, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा बिल्कुल सही है। जो एन पी ई जो था उन्नीस सौ छियासी वाला, उसके जो है इसमें शिक्षा के पदानुक्रम पुनर्गठन के सिवाय अन्य सभी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं question number seventeen. Question number seventy कह रहा है, भारत का भाग्य कक्षाओं में आकार ले रहा है, यह डैश के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। किस समिति ने कहा था कि भारत का भाग्य कक्षाओं में आकार ले रहा है? ये काफ़ी अच्छा कोटेशन है, एग्जाम में पूछ सकता है। तो हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं, भगवान सहाय समिति जो कि अट्ठारह सौ बहत्तर में आई हुई थी। दूसरा हमारा है शिक्षा आयोग जो कि उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ छियासठ के बीच में आई हुई थी। तीसरा हमारा है शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति जो कि उन्नीस सौ छियासी में आई हुई थी। चौथा हमारा है माध्यमिक शिक्षा आयोग जो कि उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ तिरपन में आया हुआ था। तो पहले तो आपको चारों ऑप्शन से चार डेट मिल गया, चारों डेट को आप लोग लर्न कर लीजिएगा कि कौन सा आयोग कौन सी नीति कब आई थी। वहीं अगर हम लोग ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही है। जो हमारा शिक्षा आयोग था जो उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ में आया हुआ था, उसी में कहा गया था कि भारत का भाग्य कक्षाओं में आकार ले रहा है। देखिए जो आयोग आया था वो कोठारी जी के अध्यक्षता में आया हुआ था। तो जो शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ छियासठ जो था, उसके जो अध्यक्ष थे वो थे कोठारी जी। तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है आप लोगों का। आगे हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के तहत उपयुक्त सरकार सभी बच्चों के लिए बचपन की देखभाल और शिक्षा प्रदान करने के लिए आवश्यक व्यवस्था करने के लिए जिम्मेदार है, जब तक कि वे डैश की आयु पूरी नहीं कर लेते। देखिए यहाँ क्या कहा गया था, जब शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 आया था, राइट टू एजुकेशन पॉलिसी जब आई थी 2009 वाली, तो उसमें कहा गया था कि छः वर्ष से अगर पहले के बच्चे हैं तो उनके जो बचपन की पहले की जो देखभाल होती है और शिक्षा होती है वो सरकार पूरी करेगी। तो हमारी ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। देखिए जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम आया हुआ था वो आया हुआ था 2009 में, लेकिन लागू कब हुआ था? एक अप्रैल 2010 से यह पूरे देश में लागू हो गया था। तो ये जो आर टी दो हज़ार नौ आया था वो आया था इक्कीसवें संविधान संशोधन के अनुसार। इक्कीसवां जो है सॉरी इक्कीस जो अनुच्छेद इक्कीस है उसमें आया हुआ था। तो उसमें कहा गया था कि छः से लेकर चौदह वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देना है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रारंभिक बाल्यावस्था, बाल्यावस्था के अंतिम चरण, यहाँ अंतिम चरण के बारे में बात किया गया है। आठ से बारह वर्ष के बच्चों के बच्चे आमतौर पे क्या करते हैं? देखिए यहाँ अंतिम चरण पूछा हुआ है, इसका मतलब इसके बाद किशोरावस्था हमारा शुरू हो जाएगा। तो ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं, आत्म स्वतंत्रता की भावना विकसित करते हैं और यह समझना शुरू करते हैं कि भौतिक विश्व कैसे कार्य कर रहा है। तो देखिए ये जो पहला आपका ऑप्शन है वो प्रारंभिक बाल्यावस्था के बारे में है। जब बच्चा प्रारंभिक बाल्यावस्था में होता है तो आत्म स्वतंत्रता की भावना उसके अंदर विकसित हो जाती है और वह समझना शुरू करता है कि भौतिक विश्व कैसे कार्य कर रहा है। तो हमारा ऑप्शन नंबर पहला तो गलत हो गया, क्योंकि यह क्या है, पूर्व बाल्यावस्था की बात है।
अगला है, अपने से छोटे बच्चों की तुलना में काफ़ी मानसिक और शारीरिक परिपक्वता प्रदर्शित करता है। तो ये भी आपका ऑप्शन नंबर टू भी गलत है क्योंकि वो ऐसा नहीं करता है। तीसरा हमारा है, अनुशासन की भावना और विद्यालय के काम के प्रति ज़िम्मेदारी की भावना प्राप्त करते हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है। जब बच्चा अंतिम चरण में होता है बाल्यावस्था के, तो वह क्या करता है, उसके अंदर थोड़े बहुत अनुशासन आ जाते हैं, वह विद्यालय के काम के प्रति ज़िम्मेदारी की भावना महसूस करने लगता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, रुचि और रुचि आदि के संदर्भ में भिन्न है, यह सिद्धांत है। तो ऑप्शन हमारा है बुद्धि का सिद्धांत, आनुवंशिकता का सिद्धांत, पर्यावरण का सिद्धांत, व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत। तो देखिए हम सभी जानते हैं कि जो हम जितने भी व्यक्ति हैं वो क्या है, उनकी सभी की बुद्धि अलग है, उनकी प्रेरणा अलग अलग है, उनकी रुचि अलग है। तो वो आपका आता है व्यक्तिगत विभिन्नता के सिद्धांत के अंतर्गत। व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत कहता है कि हर जो व्यक्ति है वो प्रत्येक व्यक्ति से अलग-अलग होता है, चाहे वो मानसिक स्थिति के जो लेवल है उसके अलग हो, चाहे वो शारीरिक रूप से रूप से अलग हो, चाहे उसके अंदर रुचियों का अलगाव हो कि किसी को कुछ पसंद है, किसी को कुछ पसंद है, उसको हम लोग बोलते हैं व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत। तो ये तो था आज का वीडियो। आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।